तो आम आदमी पार्टी पर आरोपों के बाद देश का मूड क्या है यह हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। दिल्ली में शराब ठेकों की जाँच की आँच आम आदमी पार्टी के बड़े नेताओं तक पहुँची तो इस पर सियासी घमासान छिड़ गया। हमने इसी विवाद पर त्वरित सर्वे कराया है और उसी से जुड़ा अगला सवाल आपके सामने है। उसका जवाब क्या है वो भी हम आपको बताएँगे। सवाल पर नजर डालिए। दिल्ली में गली गली ठेके खोलने का फैसला क्या सही था? हां कहने वाले 20 प्रतिशत लोग हैं, जबकि नहीं कहने वाले 80 प्रतिशत लोग, यानी 80 परसेंट लोग ऐसे हैं जो इस फैसले को सही नहीं मानते हैं। इस सर्वे पर लोगों की राय आपके सामने, जो सर्वे हमने किया, जो लोगों से हमने बातचीत की है। अब हम जरा अपने संवाददाता का रुख एक बार फिर से कर लेते हैं। हमारे साथ कई हमारे सहयोगी देश के दिल्ली के अलग अलग हिस्सों से जुड़े हुए हैं। नॉर्थ दिल्ली से निधिश्री हमारे साथ है। निधि, इस सर्वे पर जनता क्या कह रही है, क्या जनता का सोचना है?
जी। जी बिल्कुल, देखिए नॉर्थ दिल्ली में मैं मौजूद हूँ और प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये लोग लाइव जुड़े हुए हैं। सीधा सवाल, दिल्ली में जो गली गली ठेका खोलने का जो निर्णय है दिल्ली सरकार का, आपको सही लगता है या गलत?
जी बिल्कुल गलत है ये। मैं मानती हूँ कि मेरे खुद के घर के आसपास ही दो से तीन ठेके हैं एक किलोमीटर के दायरे के अंदर। और अगर आपकी सरकार बोलती है कि आप हेल्थ और एजुकेशन पे काम करना चाहते हैं तो फिर आप कोई और मीन्स निकाल दीजिए। ये गली गली में ठेके खोलने का और इस तरीके से आप एक ऐसी चीज़ को प्रोत्साहित कर रहे हैं जो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, चाहे वो यूथ के लिए हो या किसी भी एज के इंसान के लिए हो। और इससे आसपास का जो माहौल ख़राब होता है उसके लिए कहने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर से ये बोलते हैं कि हमें ठेके का टाइम बढ़ा देना चाहिए, पहले दस बजे से अब तीन बजे तक का कर देना।
आपको क्या लगता है?
जी, मेरे अनुसार से पॉलिटिक्स में कुछ भी ब्लैक एंड वाइट नहीं होता है, एक ग्रे एलिमेंट होता है, हमें वो देखने की बहुत आवश्यकता होती है। ठेके खुल रहे हैं तो उसके पीछे का हमें रैशनल भी समझना होगा कि सरकारें काम कर रही है, रोड्स पे काम कर रही है, एजुकेशन सिस्टम पे काम कर रही है, उन्हें रेवेन्यू चाहिए। हाल में ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो रिटायर्ड हुए उन्होंने वो बोल कर गए कि फ्री बीज अगर सरकारें बांट रही है तो उन्हें रेवेन्यू का पूर्ण ध्यान रखना होगा, क्योंकि तमिलनाडु हमारे पास एक बड़ी एग्जाम्पल है।
ठीक है, ठीक है, और और लोग हैं, इन लोगों से जानते हैं। सर, आप आपको क्या लगता है कि दिल्ली में ये जो गली गली ठेके खुले हुए हैं, सही है या गलत?
नहीं नहीं, इसमें सही या गलत की तो बाद में बात होती है। इसमें बात ये होती है कि उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से हो रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि गली में आपने शराब का ठेका खोल दिया, गली गली सारे लोग पीने चले गए। ये तो अपने पे डिपेंड करता है ना कि हमारी हमारा कॉन्फिडेंस कितना है कि हम उसको पीते हैं कि नहीं पीते हैं।
आप सही मानते हैं गलत मानते
देखिए, इसको ना तो सही की दृष्टि से देखा जाए ना तो गलत की दृष्टि। ये सरकार का एक रेवेन्यू को प्राप्त करने का तरीका है।
हैं? आपको क्या लगता है?
जी मैम, ये बिल्कुल गलत है। जब कोरोना हुआ था तो यहाँ ऑक्सीजन प्लांट्स की कमी थी। सारे आप पूरे देश भर में घूम रहे हैं राजनीति के लिए कि ये दिल्ली मॉडल है और यहाँ पर आप ठेके खोलवा खुलवाए जा रहे हैं, तो ये क्या देश दिल्ली की जनता के लिए यही है? आप सारे देश में यही लेके जाएंगे?